छतरपुर के कांग्रेस विधायक आलोक चतुर्वेदी पज्जन भैया ने खेल ग्राम स्थित अपने आवास पर M P की टॉपर बेटी नैन्सी दुबे के परिजनों को आमंत्रित कर उन्हें एक इलेक्ट्रिक स्कूटी भेंट करते हुए नैन्सी के भावी जीवन के लिए शुभकामनाएं दी हैं। उल्लेखनीय है कि नैन्सी ने इसी वर्ष दसवीं की परीक्षा में अपनी बुद्धिमत्ता और प्रतिभा का प्रदर्शन करते हुए मध्य प्रदेश की मेरिट सूची में पहला स्थान हासिल किया था। नैन्सी की सफलता से न सिर्फ उनके गांव नारायणपुरा का नाम रोशन हुआ, बल्कि छतरपुर का हर व्यक्ति गौरवान्वित हुआ था। विधायक आलोक चतुर्वेदी ने परिणाम आने के बाद नैन्सी के घर पहुंचकर उसे बधाई दी थी। तब उन्हें बताया गया था कि स्कूल जाने के लिए नैन्सी को आठ किलोमीटर तक साइकिल चलानी पड़ती है। इसी जानकारी पर विधायक श्री चतुर्वेदी ने नैन्सी को पढ़ाई में सहयोग करने और जिले के अन्य विद्यार्थियों को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से अपनी ओर से एक इलेक्ट्रिक स्कूटी देने का ऐलान किया था। इसी वादे को पूरा करते हुए रविवार को नैन्सी के परिजनों को यह स्कूटी भेंट की गई। इस मौके पर नैन्सी उपस्थित नहीं थी, इसलिए विधायक श्री चतुर्वेदी ने वीडियो कॉल के माध्यम से नैन्सी को उसकी गाड़ी दिखाई और उन्हें शुभकामनाएं दी। विधायक ने कहा कि नैन्सी की तरह हमारे जिले के अन्य विद्यार्थी भी अपनी मेहनत और लगन से इसी तरह आगे बढ़े ताकि जिले का नाम रोशन हो। उन्होंने कहा कि जहां भी हमारा सहयोग आवश्यक होगा, हम विद्यार्थियों के लिए हमेशा खड़े रहेंगे। इस अवसर पर नैन्सी के पिता राम मनोज दुबे, छोटी बहन सहित पत्रकार एवं पड़ोसी मौजूद रहे।
अच्छा लगने लगा कोटा में। देखो कितने कितने लोग तुम्हारी ये गाड़ी ले इतने पे तुम्हें
ऐसे देखा था, ऐसे ऐसे घुमा दूं। बैक कैमरा है, बैक कैमरा काम करो, ऐसे घुमा दो।
देखो देखो कितने कितने लोग आए हैं। देखो सब जने सब जने तुम्हें गाड़ी देवे के लाने आए हैं इकट्ठे भाई। हम्म
thank you बेटा, thank you,
सबका धन्यवाद कर रही है बिटिया, सबका मिठाई खवा लो।
thank you बेटा,
चलो बहुत बहुत बधाई तुम्हें, खुश रहो प्रसन्न रहो। ठीक है बेटा, कभी कोनो परेशानी दिक्कत पड़े तो हमें बताइयो।
खूब आगे बढ़ो।
ठीक ठीक है। पढ़ाई में कमजोरी भाई तो बब्बा ने पिटाई करी तुम्हारी। ठीक है।
राम मनोज दुबे, नारायणपुरा के।
कहाँ के हो? बच्ची का क्या नाम था?
नैन्सी दुबे।
बच्ची ने काय में टॉप किया था?
दसवीं में।
आज क्या मिला है आपको उपहार स्वरूप?
गाड़ी मिली, इलेक्ट्रॉनिक गाड़ी, विधायक जी के द्वारा, श्री माननीय चाचा जी के द्वारा।
किस किसके द्वारा दी गई है?
बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक।
विधायक जी के लिए क्या कहना चाहेंगे?
अब उनका बड़े बहुत बड़े हैं हमसे, आशीर्वाद ही चाहने हमें उनको का चाहने का।
नैन्सी हमारे नारायणपुरा की बिटिया, उसने दसवीं कक्षा में जो मध्य प्रदेश में प्रथम स्थान प्राप्त किया था। मैं उसके घर जब बधाई देने गया था, उसको आशीर्वाद देने गया था, उस दिन ये तय हुआ था कि हम अपनी बिटिया को स्कूटी देंगे, बैटरी से चलने वाली स्कूटी देंगे। आज वो स्कूटी आ गई और वो कोटा में ट्रेनिंग कर रही है। उनके पिताजी और उनकी छोटी बहन यहाँ आके वो स्कूटी लेने आए हैं, उनके सुपुर्द ये स्कूटी कर रहे हैं। और साथ ही साथ ये स्कूटी उसकी पढ़ाई के प्रोत्साहन के लिए है।